नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल स्मार्ट स्टडी में। मैं आपका दोस्त सत्येंद्र सिंह एक बार फिर आपके लिए हिंदी की इंपॉर्टेंट क्लास लेकर आया हूँ। दोस्तों, वीडियो अंत तक देखना है। मैं आज आपके लिए ज्ञानपीठ पुरस्कारों की लिस्ट लेकर आया हूँ जो हिंदी साहित्य में दिए गए हैं। सो दोस्तों, वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिएगा और जो लोग नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी के बाद यह पुरस्कार लेखक के समग्र योगदान पर दिया जाता है, ठीक है। उससे पहले भी कुछ हिंदी साहित्य में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिए गए हैं, तो उनके बारे में एक बार देख लेंगे ध्यानपूर्वक, ठीक है दोस्तों। देखिए फ्रेंड, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, उन्नीस सौ अड़सठ में सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा चिदम्बरा रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था हिंदी साहित्य का, ठीक है। उसके बाद 1972 में रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी के लिए दिया गया था। किसके लिए? उर्वशी के लिए। कभी-कभी एग्जाम में ये भी पूछ लेता है कि उर्वशी किसकी रचना है, ये तो आप सभी को जानकारी होगी अच्छी तरीके से कि रामधारी सिंह की, रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, ठीक है। तो इस टाइप से भी थोड़ी सी नज़र डाल लेंगे। उसके बाद देखिए 1978 में अज्ञेय जी को कितनी नावों में कितनी बार के लिए यह पुरस्कार दिया गया। ज्ञानपीठ पुरस्कार की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं। देखिए 1982 में महादेवी वर्मा जी को यामा के लिए दिया गया था। यामा के लिए महादेवी वर्मा को दिया गया था उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में। आगे देख लेंगे एक बार। उन्नीस सौ बयानवे ईस्वी में देखिएगा नरेश मेहता जी को दिया गया था संपूर्ण साहित्य के लिए, ठीक है। उसके बाद 1999 में हम बात करेंगे ये निर्मल वर्मा को, ये पंजाबी लेखक गुरदयाल सिंह के साथ मतलब संयुक्त रूप से एक साथ ही इनको दिया गया था, ये भी संपूर्ण साहित्य के लिए दिया गया था। आगे एक बार 2005 में कुंवर नारायण को संपूर्ण साहित्य के लिए ही दिया गया था, ठीक है। उसके बाद 2009 में आ गए हम। 2009 में श्रीलाल गुप्ता और अमरकांत जी को संयुक्त रूप से दिया गया था, वो भी संपूर्ण साहित्य के लिए। श्रीलाल गुप्ता, सॉरी श्रीलाल शुक्ल, शुक्ल होता है दोस्तों, यहाँ पर थोड़ी मिस्टेक हो गई है, जो शुक्ला है ना यहाँ पर शुक्ल हो जाता है, क्या शुक्ल, कंफ्यूज नहीं होना। श्रीलाल शुक्ल और अमरकांत संयुक्त रूप से 2009 में दिया गया था इनको। आगे देखिएगा 2013 की बात करते हैं हम। 2013 में केदारनाथ सिंह को अकाल में सारस एक बहुत ही फेमस इनकी रचना है, उसके लिए दिया गया था 2013 में।
2014 की बात करेंगे हम, भालचंद्र नेमाड़े मराठी साहित्य के लिए। अब ये देखो, कुछ मैंने इम्पोर्टेंट अलग अलग लिए, जैसे कि गुजराती साहित्य के लिए, मराठी साहित्य के लिए तो इनको भी एक बार ध्यानपूर्वक देख लेंगे। भालचंद्र नेमाड़े मराठी साहित्य के लिए और 2015 में रघुवीर चौधरी को गुजराती साहित्य के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। ठीक है दोस्तों? अब देखिए 2016 में संघा घोष बंगाली साहित्य के लिए और 2017 में ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि अभी 2018 का तो ज्ञात नहीं है, क्योंकि 2017 का ही पूछ सकता है एग्ज़ाम की दृष्टि से। तो कृष्णा सोबती कृष्णा सोबती हिंदी साहित्य के लिए इनको 2017 में जो भी लास्ट बार मिला था ज्ञानपीठ पुरस्कार, कृष्णा सोबती को दिया गया है। ठीक है? चलिए आगे दोस्तों, मैं कुछ आपके लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में जो जानकारी है वो लेकर आया हूँ। आप सोच रहे होंगे कि ज्ञानपीठ पुरस्कार क्या होता है, इसमें किस टाइप से कुछ धनराशि वगैरह दी जाती है, तो उस पर एक नज़र डाल लेंगे दोस्तों। देखिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है, यानी कि सर्वोच्च पुरस्कार है साहित्य में दिया जाने वाला। भारत का कोई भी नागरिक जो आठवीं अनुसूची में बताई गई बाईस भाषाओं में से किसी भाषा में लिखता हो, इस पुरस्कार के योग्य है। पुरस्कार में 11 लाख रुपए की धनराशि, प्रशस्ति पत्र, वाग्देवी की कांस्य प्रतिमा दी जाती है। मतलब 11 लाख रुपए, उसके बाद एक प्रशस्ति पत्र और वाग्देवी की कांस्य प्रतिमा दी जाती है। अब देखिए, पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 में दिया गया था मलयालम के लेखक श्री शंकर कुरूप को। ठीक है, यहाँ पे हम ऊपर हमने किसकी बात की थी? केवल हिंदी साहित्य की बात की है, हमें मलयालम से इतना कोई ज़्यादा लेना देना नहीं है, केवल हम हिंदी साहित्य के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये जनरल नॉलेज से क्वेश्चन बन जाता है एक तरह से। पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको दिया गया था? मलयालम के लेखक थे श्री शंकर कुरूप को दिया गया था। अब देखिए, सुमित्रा नंदन पंत ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित होने वाले हिंदी के पहले रचनाकार हैं। ये भी अपना एक मोस्ट important क्वेश्चन बन जाएगा। सुमित्रा नंदन पंत ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित होने वाले हिंदी के पहले रचनाकार थे। कृष्णा सोबती ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित होने वाली हिंदी की ग्यारहवीं रचनाकार है। इससे पहले हिंदी के दस लेखकों को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिल चुका है। इसमें पंत, दिनकर, अज्ञेय और महादेवी वर्मा शामिल हैं। तो जो अंतिम बार मिला था कृष्णा सोबती को मिला था, वो मैंने अभी आप आपसे मतलब डिस्कस किया था। तो दोस्तों, आज की जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा दोस्तों। चलिए, ऐसी ही वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और जानकारी अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए चलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।